जय महाकाली, जय माँ कामाख्या। आप लोग कैसे हैं फ्रेंड? ठीक है, आशा करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल सही और स्वस्थ होंगे और माँ की असीम कृपा आप लोगों पे अच्छे से बरस रही होगी। आप लोग बहुत ही अच्छे, आपके धन लक्ष्मी और बहुत ही अच्छे भंडारे भरे रहें। तो फिर आज आपको मैं ये दर्शन दे रही हूँ माँ के, जैसे कि आपके कुल देवी देवता हैं या तो फिर कोई भी शक्ति है जो कि घर में आपको कोई कोई ऐसे क्वेश्चन करता है कि माँ की कृपा हमारे ऊपर बनी है या नहीं है, हमारे घर में माँ की कृपा है या नहीं है। जैसे कि आपको मैं ये दिखा रही हूँ माँ के आप लोग दर्शन भी कर सकते हैं, जोत में ही दर्शन कर सकते हैं आप। आप ध्यान से देखिए, आपके दीपक में भी ऐसा क्या गुल बनता है या ऐसा फूल बनता है जो कि आपको जोत में दिखाई दे रहा है। तो मेरे तो दीपक में अक्सर ही ये बनता है क्योंकि मेरी कुल देवी और मेरी दो कुल देवी हैं, जैसे कि माँ काली और कामाख्या माँ। वैसे ही मुझे लगता है कि माँ जो भी मैं पूजा पाठ करती हूँ माँ के श्री चरणों में जाता है और वो अक्सर लेती हैं और उससे खुश भी होती हैं, उनकी कृपा भी बनी हुई है हमारे ऊपर, मेरे बच्चों पे, मेरे घर पर। तो ऐसी ही असीम कृपा आप लोगों पे भी बने और आप लोग भी इस चीज़ को एहसास कर सकें। आप भी ऐसा अपना दीपक जलाएं और उसमें देखिए गुल बना है, फूल बना है। अगर ऐसा होता है तो आप लोग इस बारे में समझ जाइए कि माँ की असीम कृपा आपके घर पर है। माँ की कृपा आप लोगों पे बरस रही है, आपके घर में धन लक्ष्मी का भंडार भरा रहेगा, आप लोगों को कभी कोई संकट नहीं आएगा। देख सकते हैं, माँ के दर्शन कर सकते हैं कैसे जोत में माँ दर्शन दे रही हैं। और जो घर के कुल देवी देवता हैं वो भी, आपके पितर भी कितने शांत और कितने खुश हैं, तो उनको भी खुश करना ज़रूर चाहिए। और ये गुल बन रहा है, फूल जो आ रहा है, इसका अर्थ यही होता है कि आप लोगों के घर में माँ की कृपा है, असीम कृपा है। इसलिए यही माँ दिखाती है, संकेत यही देती हैं कि मैं इस घर पे हूँ, मेरी असीम कृपा है, मेरे बच्चे खुश रहें और उनकी कृपा बनी रहती है। तो मैं जैसे माँ कामाख्या माँ की और माँ काली की, विंध्यवासिनी माँ, ऐसे सभी देवी देवताओं की मैं पूजा करती हूँ और उनके श्री चरणों में ये दीपक लगाती हूँ। मैंने ये माँ काली का और माँ कामाख्या माँ का दीपक लगाया है। ये अक्सर अखंड जोत में जलता रहता है और हमेशा ऐसे ही गुल बनता है और माँ हमेशा ही ऐसे दर्शन हैं, तो उनको भी खुश करना ज़रूर चाहिए।
और ये गुल बन रहा है, फूल जो आ रहा है, इसका अर्थ यही होता है कि आप लोगों के घर में माँ की कृपा है, असीम कृपा है। इसलिए यही माँ दिखाती है, संकेत यही देती हैं कि मैं इस घर पे हूँ, मेरी असीम कृपा है, मेरे बच्चे खुश रहें और उनकी कृपा बनी रहती है। तो मैं जैसे माँ कामाख्या माँ की और माँ काली की विंध्यवासिनी माँ, ऐसे सभी देवी देवताओं की मैं पूजा करती हूँ और उनके श्री चरणों में ये दीपक लगाती हूँ। मैंने ये माँ काली का और माँ कामाख्या माँ का दीपक लगाया है। ये अक्सर अखंड जोत में जलता रहता है और हमेशा ऐसे ही गुल बनता है और माँ हमेशा ही ऐसे दर्शन देती रहती हैं। तो आप लोग भी ऐसा देखें और इस चीज़ को एहसास करें कि माँ की शक्ति आपके घर में है। माँ आप लोगों के बच्चों को ध्यान रख रही हैं, आप लोगों के काम को बनाती हैं, माँ आप लोगों पे कभी संकट नहीं आने देंगी। ये होती हैं माँ की शक्तियाँ, माँ के संकेत, माँ की शक्ति, जो कि आप ऐसी साधना और ऐसे पूजा पाठ और ऐसा करते हैं जो कि माँ ले रही हैं, उनके चरणों में जा रहा है, वो स्वीकार कर रही हैं आपकी पूजा को। तो ये माँ काली की जो पूजा करते हैं, माँ कामाख्या माँ की जो पूजा करते हैं, <coughs> उन बच्चों को ऐसे ही माँ संकेत देती रहती हैं। उनके कोई काम बिगड़ते नहीं हैं, उनके काम बनते हैं। तो ऐसे ही आप इनकी साधना, आराधना और उपवास करते रहें। तो जैसे कि महीने में चौदस आती है, अमावस्या से पहले जो चौदस आती है, आप माँ का व्रत भी रख सकते हैं, माँ का बीज मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। तो बीज मंत्र भी मैं आपको बता देती हूँ, ओम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे। इस बीज मंत्र का आप हमेशा एक माला ज़रूर करें। जो बच्चे माँ की शक्ति को, माँ की अपार शक्तियों को पाना चाहते हैं, माँ की कृपा को पाना चाहते हैं और अपने बिगड़े हुए काम बनाना चाहते हैं, माँ की कृपा आपके घर पर बनी रहे, तो ये बीज मंत्र एक माला रोज़ डेली आपने ज़रूर करनी है। और आसन और स्थान और टाइम, ये इन तीन चीज़ों का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखना है। जैसे कि आप अगर सुबह टाइम पे एक माला अगर करते हैं, बीज मंत्र का जाप करते हैं, तो वो रुद्राक्ष पे करना है और टाइम उसी टाइम का रखना है आपने, जिस वक्त आप माला करते हैं, जिस वक्त जिस स्थान पे जिस जगह बैठते हैं। और कोई भी न, कोई भी गंदी ऊर्जा, कोई भी पॉजिटिव चीज़ें ही आएंगी, नेगेटिव चीज़ें नहीं आएंगी घर पे। अगर ऐसा दिया आप माँ काली के लिए लगाते हैं, कामाख्या माँ का और माँ काली का दिया सरसों के तेल का ही आपने लगाना है।
माँ का एक टाइम बना ले, कोई भी शनिवार, मंगलवार आपने हमेशा माँ को एक अनार ज़रूर चढ़ाना है, उससे माँ बहुत खुश होती हैं। माँ को शनिवार के दिन आप काले छोले का भोग दे सकते हैं, हलवे का भोग दे सकते हैं, लेकिन टाइम एक ही रखना, या तो शनिवार या तो फिर मंगलवार। टाइम इधर उधर मत करना, ये सारी चीज़ें माँ को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जो बच्चे उनकी साधना करना चाहते हैं, उनसे जुड़ना चाहते हैं, उनकी शक्तियों को पाना चाहते हैं और उनकी कृपा अपने ऊपर लाना चाहते हैं, अपने घर पर लाना चाहते हैं, तो आप ये करें, सरसों के तेल का दिया ज़रूर लगाएँ और आप देखेंगे कि अक्सर ये ऐसे ही माँ आपको दर्शन देंगी और ऐसे ही आपके कुल देवी देवता आप पे प्रसन्न रहेंगे और पितृ भी आपके बहुत खुश रहेंगे और ऐसे ही आपको पता पता देगा कि आपकी इष्ट देव जो हैं वो आपसे खुश हैं और माँ काली आपसे खुश हैं और आप पे माँ असीम कृपा बना के रखेंगे। अगर ये जानकारी अच्छी लगी या वीडियो अच्छी लगी गाइस तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छे से अच्छी जानकारी के वीडियो आते रहेंगे। जो सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसको दबाना है और साथ ही बेल आइकन बटन भी कि आपके पास नोटिफिकेशन मेरी जल्द से जल्द पहुँचे। और मैं तो दर्शन कर रही हूँ माँ के, कितने अच्छे दर्शन हो रहे हैं। जोत में आप देख सकते हैं, पास से मैं आपको दिखाती हूँ। और ऐसे ही आप लोग भी माँ की कृपा पाएँ, मैं यही चाहती हूँ। आपके भंडारे भरे माँ आप लोगों को अच्छे से अच्छे सपने दिखाएँ और जो माँ को ऐसे ही संकेत देती हैं, सपने में आती हैं माँ, माँ ऐसे ऐसे काम कर देती हैं, माँ के ऐसे ऐसे कृपा हो जाती है जो कि आप लोग सोच भी नहीं सकते हैं। तो आगे आने वाला वीडियो तंत्र मंत्र पे होगा और फिर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंचेगा कि तंत्र मंत्र क्या होता है और यंत्र क्या होता है। इन सब चीज़ों पे आपको धीरे धीरे होंगी। जय माँ काली, जय माँ कामाख्या माँ। आगे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।